जैसे कि आप जानते हो, मैंने एक कार ली थी 2017 में, इग्निस, और 2020 चल रहा है, करीब करीब तीन साल हो चुके हैं इस गाड़ी को। और मैं आज इसी के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ कि इस गाड़ी ने मेरा कैसे साथ दिया और ये गाड़ी अब कैसी है। तीन साल में किसी भी गाड़ी की अच्छाइयाँ बुराई सब नज़र आती हैं। तो आज मैं बताता हूँ गाड़ी की अच्छाइयाँ बुराइयाँ, क्या क्या मुझको इसमें अच्छा लगा, क्या क्या नहीं लगा, और नेक्स्ट अब 2020 में 2021 में आपको ये गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं, क्योंकि अब तो इसमें थोड़े थोड़े फीचर्स बढ़ा भी दिए हैं। पहले जब 2017 में ये गाड़ी आती थी तो इसमें फ़ीचर्स थोड़े से कम थे। कार की क्वालिटी, कार की परफॉर्मेंस कैसी है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपक कुमार, आप देख रहे हैं मेरा चैनल gaadi guru ji. तो गाइस, ये जो कार है ये है इग्निस सिग्मा। सबसे बेस मॉडल होता है सिग्मा, सिग्मा से ऊपर डेल्टा होता है, उसके ऊपर अल्फ़ा होता है। तो इस तरह आपका मॉडल बढ़ते रहते हैं। लेकिन जो सबसे छोटा मॉडल था वो था सिग्मा। सिग्मा मैंने इसलिए लिया, एक तो थोड़ी सी पैसे की बचत हो गई, दूसरी बात यह कि मैं इसमें अपना खुद का सामान लगा सकता था, जो अपनी इच्छा से अनुसार लगा सकता है, जो मुझे लगाना था, जिस चीज़ की मुझे ज़रूरत थी, क्योंकि मुझे एक्स्ट्रा चीज़ों की ज़रूरत नहीं थी। मुझे एक सिंपल सी कार चाहिए थी और उसमें थोड़ा सा छोटा सा म्यूजिक सिस्टम होना चाहिए था। हाई फाई वाला नहीं, हाई फाई तो नहीं लगा सकता क्योंकि फैमिली के साथ हाई फाई म्यूजिक सिस्टम काम नहीं करता सही से। जब ये कार ख़रीदी तो थोड़ा असमंजस में था। असमंजस इसलिए क्योंकि समझ में नहीं आ रहा था कि गाड़ी कौन सी ली जाए, और काफ़ी इस रेंज में काफ़ी गाड़ी आती हैं। आप और मैं कभी गाड़ी लेने जाएंगे तो सोचेंगे कि यार इस रेंज में या तो ये ले लें, इसमें अच्छे फीचर्स हैं, या फिर दूसरी ले ले, उसमें ज़्यादा बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। तो इस चीज़ में हम बहुत ज़्यादा कंफ्यूज जाते हैं कि हम कौन सी गाड़ी लें। तो ऐसा ही कुछ मेरे साथ हुआ था। जब मैं ये गाड़ी लेने गया था तो काफ़ी मुझे डगमगाया। उस टाइम रिनॉल्ट क्विड भी लॉन्च हुई हुई थी, तो क्विड को मैंने कभी सक्सेस गाड़ी नहीं माना क्योंकि उसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत लो भी नहीं कह सकते और बहुत ज़्यादा भी नहीं कहते, एवरेज है। पर इस गाड़ी की क्वालिटी बहुत बढ़िया थी। जब मैंने इस कार को ख़रीदा तो इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी, खासकर इसकी जो बॉडी है ना वो काफ़ी अच्छी लगी। थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट इसकी प्लास्टिक क्वालिटी से हुआ, वो भी डैशबोर्ड की। डैशबोर्ड की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन फिर मैंने इस सेगमेंट की जितनी भी कार हैं उन सब में जाकर प्लास्टिक क्वालिटी चेक करी तो एक गाड़ी सिर्फ इस क्वालिटी को टक्कर दे रही थी, इससे ज़्यादा ही थी एवरेज, यानी ये 19 थी तो वो 20 थी। वो थी टाटा की गाड़ी, टाटा टियागो। टियागो की जो build quality, plastic build quality थी वो काफ़ी अच्छी है, और इसके मुकाबले तो वो ये 19 है, वो 20 है। तो कुल मिलाकर आप ये सोच सकते हैं कि ये क्वालिटी आपको एवरेज है। अगर आप एक अ, सही सी फैमिली कार चाहते हैं, सिंगल कार चाहते हैं और कोई इधर उधर आपको गाड़ी कुदानी नहीं है, स्टंट नहीं करने, तो ये गाड़ी आपके लिए बहुत अच्छी गाड़ी है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि 2017 से 2020 के बीच में इस गाड़ी के साथ क्या-क्या हुआ और इस गाड़ी ने मेरा कैसा साथ दिया। तो 2017 और 2020 इस गैप में इस गाड़ी के साथ क्या क्या हुआ मैं आपको बताता हूँ। इसका दो बार तो लिया है मैंने क्लेम, दो बार क्लेम मैंने खुद से ही लिया है। गाड़ी कहीं लगी लगाई नहीं थी, बहुत थोड़ी मोटी लगी थी, पर जब क्लेम लेते हैं तो आप और हम समझते हैं, नॉर्मल जो बंदा क्लेम लेने जाता है तो वो चाहता है कुछ एक्स्ट्रा मिल जाए। तो क्लेम में मैंने इसके टायर वगैरह सब चेंज करा लिए थे। मेरे पास सारे टायर रखे गाड़ी के, गाड़ी के जितने भी टायर हैं मेरे पास सुरक्षित है। ये गाड़ी के क्लेम वाले टायर चल रहे हैं, जो गाड़ी के ओरिजिनल टायर है वो रखे हैं मेरे पास, और ये भी ओरिजिनल है पर ये क्लेम वाले हैं, तो ये मैंने चेंज करा लिया था। गाड़ी के दोनों जो डोर हैं वो मैंने चेंज करा लिए थे। गाड़ी के बम्पर मैंने चार बार चेंज कराए हैं। पहली बात दोस्तों, मारुति में क्लेम लेने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। आपको सर्विस अच्छी मिलती है, आपको क्लेम अच्छा मिलता है और आपको डोर टू डोर भी सर्विस मिल जाती है। अगर आप अपनी कार को लेके नहीं जाना चाहते सर्विस सेंटर पे तो वो आपके घर पे सर्विस प्रोवाइड करा देते हैं। अब जो सबसे मेन बात आती है, इसके इंजन में मुझे क्या प्रॉब्लम पड़ी। इसके इंजन में मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं पड़ी। 2017 से 2020 तक इसके इंजन में एक नट बोल्ट तक नहीं लगा, एक ऐसा छोटी से छोटी माइनर एक पेज तक नहीं लगा जो इस इंजन में लगा हो। ना ही इस इंजन में कोई कमी आई है। इंजन बहुत पावरफुल है इसका, 1200 सीसी इंजन है और काफ़ी अच्छी ऑफ रोडिंग भी कर देता है कभी-कभी। अगर आप कभी बाई चांस ऑफ रोड में चलाने लगे गाड़ी को तो ये आपको निराश नहीं करेगा। और स्पीड की बात करें तो इस इंजन से मैंने 160 की स्पीड भी ली है और यकीन नहीं मानेगा 160 पे गाड़ी कहीं से ये नहीं लगा कि गाड़ी 160 पे चल रही है। लेकिन बहुत रिस्की था दोस्तों, जिस लाइन पे मैंने गाड़ी चलाई थी वो सिक्स लाइन थी, तो आप कभी ऐसा ना करें। सिर्फ आपको टेस्टिंग के लिए, आपको बताने के लिए मैंने ये गाड़ी 160 तक चलाई है। तो कुल मिलाकर गाड़ी की एवरेज जो है वो ये है, कुल मिलाकर आप अगर इस गाड़ी को एक बिल्ड क्वालिटी, एक अच्छी कार और एक फैमिली कार के रूप में देखते हैं तो ये ठीक है, पर अगर आप इसके लुक वाइज पे जाएंगे तो काफ़ी लोगों को इसके लुक वाइज से काफ़ी प्रॉब्लम है। लुक वाइज में ये काफ़ी लोगों को निराश कर चुकी है। और ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ, काफ़ी मेरे सब्सक्राइबर ने काफ़ी कमेंट किए, सर इसका लुक काफ़ी हॉरेबल है। हॉरेबल नहीं है दोस्तों, ये एक हैचबैक में आती है और हैचबैक में आजकल ऐसे ही लुक चलते हैं। और इसको जो थोड़ा सा बनाया गया, थोड़ा हटके बनाया गया था। और ये एक इंटरनेशनल कार है, ये कार, ये कार सिर्फ इंडिया में नहीं चलती, ये कार इंडिया, जर्मनी, रूस और अमेरिका, ये सब कंट्री में अधिकतर चल रही है, लॉन्च है और सक्सेस कार है। और <clears throat> इस कार का जो इस्तेमाल किया जाता है वो काफ़ी प्रोफेशनल लोग करते हैं, जो ऑफिस वगैरह में जाते हैं, जिनको सिर्फ अपनी कार से ड्राइव करके अपने ऑफिस जाना है तो वो काफ़ी इसका यूज़ करते हैं। तो मैं नहीं समझता कि एक फैमिली वाले के लिए ये कार आपको डिसअपॉइंट करेगी। इस कार के साथ मेरे करीबन करीबन तीन साल हो चुके हैं। तीन साल में इस कार ने अभी तक ऐसी कोई निराशा मेरे साथ नहीं की जिससे मैं आपको इसकी बुराई करूँ। हाँ, थोड़ी सी मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी को लेकर, प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी को लेकर काफ़ी नाराज़ रहा हूँ और एक थोड़ा सा इसके जो टायर हैं, थोड़ा टायर के साइज़ थोड़े बड़े हैं और जब ये चलती है तो इसके टायर की आवाज़ आपके कैबिन में आते हैं अगर आपके शीशे खुले होंगे, क्योंकि इसके टायर का जो ग्रिप है वो काफ़ी बड़ी है और ग्रिप अच्छी बनाती है ये गाड़ी। तो उसके पता नहीं इसका मॉडल ऐसा बनाया गया है, इसके टायर का साइज ऐसा है, कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन बन चुका है इनका कि अगर आप इस गाड़ी को भगाएंगे तो इसके टायरों की आवाज़ आपकी कैबिन में आएगी और जब ये कैबिन में आती है तो थोड़ा सा दिमाग को थोड़ा सा इरिटेट कर देती है। लेकिन मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिन लोगों को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती वो इसको इग्नोर कर सकते हैं। मैं अधिकतर गाड़ी के शीशे ऊपर करके चलाता हूँ तो इसमें कोई आवाज़ नहीं आती। हाँ, जब डाउन करूँगा तो इसके टायरों की आवाज़ कैबिन में आएगी। तो बात करते हैं इस गाड़ी के माइलेज की, क्योंकि माइलेज हम लोगों के सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। यहाँ पर हम एक मिडिल फैमिली हैं, हम अंबानी के बेटे नहीं हैं। तो इसमें क्या है कि माइलेज आपको बहुत अच्छा मिलता है, लेकिन आप एक अच्छे ड्राइवर होने चाहिए, एक अच्छे राइडर होने चाहिए, जिससे कि आप ये गाड़ी को सही से आप इससे माइलेज ले सकें। अगर आप इसको रफ एंड टफ यूज़ करेंगे, आपको गाड़ी का ए बी सी डी नहीं आती, आपने इसकी क्लिच ऐसी चलाए, क्लिच विलिच ऐसी दबाए, ब्रेक व्रेक ऐसी मारे और इसको अनसट चलाया, तो क्या होगा कि ये माइलेज डाउन करेगी अपना। और जब डाउन करेगी तो इतना डाउन कर देगी आप सोचोगे यार काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गया है, यानी ये करीबन बारह या तेरह पे एवरेज ले आएगी, इससे नीचे नहीं जाएगी, इससे नीचे जा ही नहीं सकती आप कैसे यूज़ कर ले गाड़ी को। तो बारह तेरह पे ये एवरेज ले आएगी। लेकिन अगर आप इसको सही से यूज़ करेंगे, बिल्कुल फर्स्ट क्लास, अगर आप एक सही से ड्राइवर हैं और सही से आप गाड़ी चलाना जानते हैं, तो आप इसका एवरेज करीबन सिक्सटीन प्लस सेवनटीन प्लस भी ले सकते हैं। मैंने लिया है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। कोई लोगों को यकीन नहीं होगा कि नहीं आएगा, लेकिन आता है इसका। और हिली एरिया में मैं इसको लेके गया हूँ, हिली एरिया में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती गाड़ी को चलने में, गाड़ी की ब्रेकिंग में कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, थोड़े से इसके हैंड ब्रेक में मुझे थोड़ा सा लगता है कि ये कम लगते हैं, पर वक्त के साथ साथ हैंड ब्रेक थोड़े से लूज़ हो जाते हैं। मैं इसको फिक्स करा सकता हूँ, लेकिन अभी मुझे ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल। तो इसके हैंड ब्रेक को मैंने अभी इग्नोर मारा, काफ़ी मेरा सही काम कर रहे हैं, लेकिन भविष्य में मुझे इसको हैंड ब्रेक को इसको ठीक कराना पड़ेगा। तो शायद आपको दो तीन साल में ये प्रॉब्लम लग सकती है कि हैंड ब्रेक की। और बात है इसकी अब परफॉर्मेंस की, गाड़ी की परफॉर्मेंस कैसी है। अगर आप गाड़ी को लेके अगर चले गए कहीं तो कहीं निराश तो नहीं करेगी गाड़ी आपकी। गाड़ी दोस्तों आपको निराश नहीं करेगी, ये मेरा वादा है और मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, आपको ये कार कहीं से कहीं तक भी निराश नहीं करेगी। मैं भी आपको अपनी गाड़ी का पूरा व्यू दिखाऊंगा कि 2017 से 2020 तक क्या क्या अभी मैंने चेंज कराया था और कैसी गाड़ी अब दिख रही है, क्योंकि अब तीन साल गाड़ी पुरानी हो चुकी है और तीन साल में काफ़ी कुछ बदल जाता है, नए नए मॉडल आ जाते हैं, नई नई फंक्शन आ जाते हैं कार में, और कोई कोई कार ही बंद भी हो जाती है अगर तीन साल के वेरिएशन में अगर कार है। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपसे छोटा सा एक फेवर चाहूँगा अपने लिए, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही साथ जो बेल आइकन है उसको भी आप थोड़ा सा प्रेस कर देना। थोड़ा सा ही करना, ज़्यादा नहीं करना, उसको प्रेस कर देना जिससे कि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, क्योंकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलता, जिस कारण थोड़ा सा व्यूज़ कम आते हैं और मैं थोड़ा सा डिमोटिवेट हो जाता हूँ। तो इतना आपसे कहूँगा कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब, लाइक और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तो अभी मैं आप कंटिन्यू करता हूँ। ये बात मेरे को लास्ट में बोलनी चाहिए थी, पर मैं बीच में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि लास्ट तक कोई शायद वीडियो बहुत कम लोग देखते हैं। तो आइए अब देखते हैं गाड़ी का अंदर का और बाहर का व्यू कि गाड़ी अब कैसी है और गाड़ी ने हमको क्या-क्या सही से लगा है कि हाँ वाकई में गाड़ी चली है और गाड़ी में ये ये चेंज हुआ है। तो चलिए आते हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं गाड़ी के अंदर और बाहर जाकर कि गाड़ी को तीन साल में क्या-क्या नुकसान हुआ है और क्या-क्या फ़ायदा हुआ है और इसकी बिल्ड क्वालिटी अभी भी कैसी है। आपको एक चीज़ बताऊंगा दोस्तों, ये मेरे पास एक की है और ये फ़ोटो फ्रेम वाली की है। अगर किसी को ये बनानी हो, अगर नहीं फोकस कर रही, एक मिनट में दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों ये फ़ोटो फ्रेम वाली की है, इसमें मेरा फ़ोटो, मेरी वाइफ का फ़ोटो है। अगर आपको ये की बनवानी है तो इसका भी एक साइट है, अगर आप मुझसे कमेंट में पूछेंगे तो मैं आपको बता दूंगा। इसकी थोड़ी लाइटिंग ख़राब होगी, एक बार मुझसे गिर गया था तो इसकी लाइटिंग ख़राब होगी, इसके अंदर लाइट जलती थी। तो चलिए अब हम गाड़ी को करते हैं ओपन। ओपन नहीं, चलो पहले करते हैं इस गाड़ी का ओवरव्यू। आप देख सकते हैं दोस्तों अभी तक गाड़ी की क्वालिटी है काफ़ी, मुझे तो अपनी गाड़ी से बहुत प्यार है और सभी को अपनी गाड़ी से बहुत प्यार होता है और मुझे बिल्ड क्वालिटी में गाड़ी काफ़ी पसंद है। और अभी तक तीन साल के अंदर अंदर इस गाड़ी को मैंने बहुत ही रफ एंड टफ यूज़ किया है और इसके बहुत अंजर पंजर खोले हैं। एक थोड़ा सा नुकसान मेरी गाड़ी को यहाँ पर हुआ है, ठीक है, यहाँ अगर आप फोकस कर पा रहे हो तो ये पीछे का ये हल्का सा टूट गया था, एक जगह गाड़ी लगी थी। और इस गाड़ी को अभी तक कहीं से कहीं तक भी चोट नहीं लगी। हाँ, इसकी मैंने ये वाली साइड एक बार दोनों गेट, ये दोनों गेट चेंज कराए हैं और ये इंश्योरेंस में चेंज कराए हैं क्योंकि थोड़ा सा इसमें एक स्क्रैच वगैरह बहुत ज़्यादा आ गए थे तो उसको मैंने चेंज करा दिया था इंश्योरेंस में। और इसके ये जो बम्पर हैं ये एक बार चेंज कराया है, दो बार ये कराया है, दो बार अगले वाले कराए हैं फ्रंट वाले।
ये देखिए, ये फ्रंट वाले बम्पर कराए हैं। अब ये थोड़ी सी प्रॉब्लम मेरी गाड़ी में ये हुई कि इसका जो क्लिप है, एक दिन साइड से ये कोई कर गया, साइड में मार गया गाड़ी को, तो ये टूट गई गाड़ी गई इसकी क्लिप ये। तो इसको मैं कैसे फिक्स करते हैं वो भी फ्री में बता दूंगा आपको, एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। मैंने पहले भी एक बार बताया था कि बम्पर को कैसे फिक्स करते हैं, क्योंकि बाहर से जो लोकल मैकेनिक होते हैं वो पेज वगैरह लगा देते हैं। तो पेज वगैरह नहीं लगाने, इसके लिए क्या होता है, इसको प्रॉपर निकाल कर इसको फिक्स किया जाता है। तो मैं इसको भी आपको एक वीडियो बना दूंगा। तो फ़िलहाल तो गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और आप देख रहे हैं गाड़ी अभी भी मस्त मक्खन चल रही है और चलती है, और लुक वाइज भी काफ़ी गाड़ी को पसंद किया जाता है। भाई मैं तो करता हूँ, लेकिन कुछ लोग नहीं करते क्योंकि इसको हॉरेबल बताते हैं। हैचबैक गाड़ी है, ऐसी होती है। और वो कहावत है ना, जितना आप किसी चीज़ में मेटल डालोगे वो इतनी अच्छी बनेगी, तो जितना आप इसमें पैसा लगाओगे वो उतना ही अच्छी दिखती है। तो उस टाइम में 2017 में 5 लाख की रेंज में इसको टक्कर देने वाली कार कोई थी नहीं। तो चलिए मैं इसको ओपन भी करके दिखा देता हूँ। देखिए आप, आप कार के अंदर देखिए व्यू, और मैं थोड़ा क्लीन कर देता हूँ। देखिए गाइस, ये अंदर का ओवरव्यू है और गाड़ी में प्रॉब्लम अभी तक मैंने कोई फेस नहीं की है। अगर फेस करता तो मैं आपको ज़रूर बताता। अब 2017 से 2020 में इस गाड़ी में काफ़ी चेंज हुआ है, इसके नए मॉडल में काफ़ी चेंज हुआ है, पर इंजन में कोई भी चेंज नहीं हुआ। इंजन <clears throat> गाड़ी का सेम आ रहा है और बस ये है कि थोड़ा सा उसको थोड़ा सा कुछ फंक्शन ज़्यादा लगा देते हैं गाड़ी में और थोड़ी सी प्राइस वगैरह कम कर सकते हैं या ज़्यादा कर सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। ये मेरा पीछे का निकला हुआ रखा है कार में, तो इसको लगाना है, कुछ सामान लेके गया था मैं। तो आप इसकी रूफ वगैरह भी देख लीजिए। तो ये बहुत सही कार है मेरे हिसाब से, तो काफ़ी रफ एंड यूज़ यूज़ किया कर चुका हूँ मैं इस गाड़ी को। अब तो मैं काफ़ी संभाल कर यूज़ करता हूँ, लेकिन जब नई नई थी मैंने दो साल तो इसको बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा रफ एंड यूज़ किया है। और हैंडलिंग बहुत बढ़िया है कार की। हैंडलिंग आप समझ नहीं सकते कि इसके हैंडलिंग जो इसका कार की हैंडलिंग है ना, वो उससे मैं काफ़ी खुश हूँ। अगर मैं हिली में जाता हूँ और मैं गाड़ी को टर्न करता हूँ राइट या लेफ़्ट, तो गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। सबसे मेन जो होता है हैंडलिंग होती है, आपकी गाड़ी की हैंडलिंग कैसी है, ग्रिप कैसी है आपके टायरों की। टायरों की ग्रिप भी इसकी काफ़ी अच्छी है। अब तो टायर शायद हल्के बहुत घिस भी गए हैं। मैं थोड़ा सा क्लीन कर देता हूँ फिर से।
देखिए ये टायर थोड़े से अब ये समझ लीजिए लास्ट स्टेज में आ जाए आने ही वाले हैं और छः सात महीने में ये लास्ट स्टेज में आ जाएंगे। मैंने अपनी कार में थोड़ा सा कुछ चेंज किया है और मैं आपको बताता हूँ मैंने क्या क्या चेंज किया है। देखिए ये मैंने एक सेंटर लॉकिंग लगाई थी, क्योंकि सिग्मा में सिग्मा में सेंटर लॉकिंग नहीं आती, तो ये सेंटर लॉकिंग मैंने लगा दी थी। और ये एक फॉग लाइट का स्विच है, फॉग लाइट जल जाती है इससे। और इसको भी मैंने इंस्टॉल करना बताया था कि विदाउट वायर कटिंग आप इसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। इस सेंटर लॉकिंग को भी मैंने <clears throat> इस वाले सेंटर लॉकिंग को भी मैंने सेट करना बताया था कि आप खुद से कैसे लगा सकते हैं। इस कार की जो की है, पहले नॉर्मल वाली की थी और नॉर्मल वाला रिमोट था, तो इसको भी कैसे चेंज करके बनाया है ये भी मैंने बताया था। अगर आप ये लोग वीडियो दोबारा से बनवाना चाहते हैं या दोबारा से इसको देखना चाहते हैं, या तो आप मेरी वीडियो देख लीजिए या मुझे कमेंट कर दीजिए, वो दोबारा वीडियो दोबारा बन जाएंगी। और इसके जो स्पीकर हैं ये इसमें गाड़ी में वायर में खुद आते हैं। उस टाइम जब सिग्मा थी तो उसमें म्यूजिक सिस्टम नहीं आ रहा था आपका, तो शायद मुझे पता नहीं कि अब सिग्मा में म्यूजिक सिस्टम दे रहे हैं दे नहीं दे रहे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि अब सिग्मा मॉडल में क्या क्या आ रहा है। और ये सिस्टम मैंने खुद इंस्टॉल किया था, ये म्यूजिक सिस्टम मैंने सोनी का खुद इंस्टॉल किया था, आप देख सकते हैं ये सोनी का म्यूजिक सिस्टम मैंने खुद इंस्टॉल किया था। तो इसमें कोई भी वायर कट नहीं हुई थी, इसमें सिर्फ कनेक्टर है, कनेक्टर का मैं इस्तेमाल किया था। और ये जो इसमें वायरिंग होती है ये इनबिल्ड आती है, आपको सिर्फ ये डोर खोलना होता है और इसमें स्पीकर इंस्टॉल करना होता है। ऐसी चारों डोर में इसके वायरिंग पड़ी है, आपको कोई भी वायर अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं है। और बोलेंगे आपको <laughs> आपको सर्विस सेंटर वाले बोलेंगे अगर आपने बाहर से लगवाया तो हम आपकी वारंटी को ख़त्म कर देंगे। ऐसा नहीं है दोस्तों आपकी वारंटी ख़त्म हो जाएगी, वो सिर्फ इसलिए बोलते हैं कि उनका थोड़ा सा पैसा ज़्यादा बन जाए आपका गाड़ी में, क्योंकि काफ़ी इनकी स्कीमें चलती हैं कि आप इतना कस्टमर से इतना आप कराइए बिल और हम आपको इतने पैसे देंगे। तो कुल मिला के ये है कि अगर आप बाहर से इसका एक्सेसरीज लगाते हैं, इस तरह की नहीं कि जैसे कि आपने कुछ ऐसे सिस्टम लगाया जिसमें आपने वायर कट करा दी, तो वायर कट नहीं करानी, आपको सिर्फ नॉर्मली जो सिस्टम है वो लगा देना, क्योंकि कंपनी खुद कनेक्टर टू कनेक्टर यूज़ कर किया है तो उसको आप लगवा सकते हैं। कोई वारंटी आपकी ख़त्म नहीं होगी गाड़ी की, आ, कोई भी आपकी ऐसी नहीं होगा कि आपकी जो कभी भविष्य में आपको कोई प्रॉब्लम पड़ जाए, वो भी नहीं होगा। और ये फॉग लाइट भी मैंने खुद से इंस्टॉल की है, आप देख सकते हैं ये फॉग लाइट भी मैंने खुद से इंस्टॉल की है और इसमें भी कोई भी वायर कट नहीं हुई, इसमें भी कोई वायर कट नहीं हुई है। और देख लीजिए। तो अब कुल मिला के ओवरव्यू ये है कि इस गाड़ी से मैं काफ़ी संतुष्ट हूँ 2020 में भी। लेकिन इस गाड़ी की क्वालिटी, प्लास्टिक क्वालिटी से मैं नाखुश हूँ। इंजन से मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। इंजन की पावर काफ़ी, इसकी काफ़ी पावर है। फील करोगे आप इस गाड़ी में बैठ के पावर को 1200 सीसी गाड़ी में, क्योंकि एक हैचबैक है और कॉम्पैक्ट कार है और इसमें जो इंजन लगा दिया है वो 1200 सीसी का लगा दिया है, तो इस कारण इस गाड़ी को काफ़ी पावर मिल जाती है। और चार आदमी पांच आदमी तक इसमें बैठा के आप अगर गाड़ी को रन करेंगे, कहीं भी चलाएंगे, तो आपको फील ही नहीं होगा कि गाड़ी में आपकी लोड है। इसमें काफ़ी कैपेसिटी है कार में, काफ़ी पावर है। आपको कहीं इधर से उधर बिना किसी दबिश के गाड़ी को जाने में, इसको मैं बोलूँगा अपनी दबंग कार। तो ये हमारी एक दबंग कार है और इसको मैं रेटिंग देता हूँ पूरी, अगर टेन में से इसको मुझे रेटिंग देनी है तो मैं इसको एट रेटिंग दूंगा, टेन ऑफ टेन नहीं दूंगा, क्योंकि कुछ कमियां तो होती हैं देखो हर कार में जो मैंने आपको बताई हैं, तो टेन ऑफ टेन रेटिंग कभी होती भी नहीं है। जो बोलेंगे टेन ऑफ टेन रेटिंग तो नहीं होगी, तो इसको मैं एट रेटिंग देता हूँ टेन में से। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, इस गाड़ी का रिव्यू, और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम जी।